नमस्कार साथ यहरू थापारलाई एस चानल बीपी रिग्मी क्लासीज मा फेरी बनी स्वागत छा राजा माईले बीपी एस फर्स्ट एर बिजनी स्टाटिक्स को 2020 model set question number 16 गर्नलाई रहे को चुछु अहले सम्माम आप question number 15 गरिश रहे को चुछु रती वहन अको लागी यहाँ आई पर्टन बाटगार रहे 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 हम्रों question number 16 एस प्रकार रहे को चुछु अहले इस the net profit of two companies in million of rupees find which company shows the greater consistency in the net profit justify your answer with statical evidence हमला यहां के दिखे हो चाता बंदा हैरी net profit देखो चा दूइटा company को million of rupees मा चास्ति यो company a रहा company b माज देखो चा यो million of rupees मा तपाइंको यो profit आरू देखो चा तो यहां के सो देखो चा मने find which company shows the greater consistency in the net profit greater consistency net profit में पता लगाऊना को लागी हामले company a र company b को coefficient of variation निकालना परने हुँचा company a को coefficient of variation निकालना को लागी mean र इस्टेंडर डेविशन चाहिंचा वने company b को पनी coefficient of variation निकालना को लागी mean र इस्टेंडर डेविशन चाहिंचा सब दभाप पहले कमपणी एक को महिं निकाल आनि कमपणी एक को stand- heartfelt निकाल निकाल चूंँ और कमपणी एक को कोफिशन्ड बराप वियरेशन निकाल्चों तेस पाझे भिबेकांở, कमपणी एकको stand- lшतकी मावियरेशन हूँ तेई कंपणी चाहे हैं हमले के मांचों greater consistent हमले मांचों फेरी बन दीन चू जुन कंपणी को CV थोरे हुँँचा तेई कंपणी more consistent या greater consistency y को company हुँचा सब बंदा पहला यह जुन देखो छा यह आमरो company a रा company b यह individual series में देखो छा तो हमले यहाँ x1 रा x2 रा x2 रा x2 इसकार गर्रें गर्चों यहाँ है नुष सो यहाँ है नुष calculation of coefficient of variation net profit of company a and company b so यह जुन company a जुन देखो छा हमले यह एक्स वन मानों आई 18 19 23 19 25 23 27 यह देखो छा सब पर जोड़ां summation x1 is equal to 154 वाय अनि यह जुन company b देखो छा इसला हमले x2 मान देऊ सब्सक्राइक लेखेओ आः अमसोर परता करके सो जात्यों सब्सक्राइब फैने को करे विष्मिर्य यह uh सब्सक्राइब इस रहा पत्सरे हो मान देखो फेल्ष्मिर्या ईकस्ता पहीं 254 तो अंत्ट समेस्टेटे। गर्षबहल अब किसमािवर्य लेंग मैं आयो data इस्ते गरी X2 कोई स्क्क्यार गाल। छल्गा छहन् so summation x1 by n1 गरेर हमले x1 बार मीन मनिसी company एको मीन निखालचुँँ अनि company एको standard deviation कसार निखालीन चाता बंदा हैरी under root summation x1 को square अपन n1 minus summation x1 upon n1 को होली square मनिसी ते यह बार हमलाई x1 को square चाहिए हो ते बार हमले summation x1 स्कायर निकालना सक्यों आणि तेस्पछी हमले कोविशन अपन मीन इन्ट पर्षंट गर रहा तेस्टे गरी कम्पणी बी मा आपनी तपनी दे अपनी इन्ट पर्षंट ит गर्षंट ओ यहां सबंदबह पहला कम्पणी एको को लागीएялаरनुस कम्पणी एमा इस Adapt आपनी जोंषन स्वीस्टी इचली दाओ अ घृत अ चान मिन शीद न अजिएव इनुक्तं Has यो is equal to Rs. 22,000,000 बायो अस्ते गरी हामरों standard deviation यो हामरों sigma 1 ले denote करीं चा formula की हो under root summation x1 को square upon n1 minus summation x1 upon n1 को holy square so summation x1 square को value कती होता वंदा हरी summation x1 square को value तपे को रहेगो चा 3458 यहां यह नो सकनों चा 3458 n1 को value n1 को value अगी नहीं आम ड्राखी सके चाहूं 7 minus summation x1 upon n1 summation x1 upon n1 करती हो 22 22 को holy square भायो 3458 upon 7 गर्दा हरी 494 बायो 22 को square गर्दा हरी 484 so is equal to root 10 भायो is equal to root 10 मने को 3.16 million भायो किना मने यह सपाई profit अरु million मत यह को चाहूं अनि coefficient of variation of a company को standard deviation upon mean into 100% यह percent मा आओ standard deviation मने को 3.16 mean मने को 22 देखो चाहूं 3.16 upon 22 into 100% करता है तपे को आयो 14.36% यह सरी जाए ए company को coefficient of variation 14.36% आयो यह ते गरी आमने company b को पनी coefficient of variation निकाल ले कासरी ता बंदा हैरी पहला mean निकाल ले रा अनि standard deviation निकाल ले रा so यहां है अनुस for company b mean x2 बार is equal to summation x2 upon n2 the summation x2 अने को 154 रहे को छा यहां है अनुसक्णों छा अंदरूट summation x2 को square upon n2 minus summation x2 upon n2 को होली स्क्यार summation x2 को square भने को कदी चाथा बंदा है यहां यहां सकनोंचा summation x2 को square भने को 3452 लास्टा बंदा लास्माया यहां 3452 आयको छा so 3452 upon n2 भने को 7 summation x2 upon n2 भने को 22 यहां 22 राखें 3452 upon 7 गर्दा हरी 493.1429 उन्चा 22 को स्कायर 484 स्वाल गर्दा हरी तपहेंगा अप्चा 3.02 मिलियन राख कोपीशन और बेरेशन अब बी कंपनी मन्दा हरी स्टेंडर डेविशन अपन मीन इंटू 100 परसेंट परसेंट मा लेखनों अला इस्टेंडर डेविशन मने को आमरो 3.02 मीन मने को 22 इंटू 100 परसेंट गर्दा हरी आमरो आयो 13.73 परसेंट यहां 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 नोचतें is equal to 40.36% is greater than the CV of B, is equal to 13.73%. A company को CV, B company को CV बन्दा बड़ी छा, बने के हुँचा था? B company ले बड़ी consistency देहाँ चा. So, ते लेहे कुचा, the company B shows greater consistency in the net profit. Just जुन company को CV थोरे हुँचा, ते ने बड़ी consistent हुँचा. यहाँ company B को CV थोरे थी हो, ते बड़ी यह company ले greater consistency देखायो. So, यह हम्रों solution बहुँचा, यह अंती सम्माई यह वीडियो देहाँ बहुचा, ते सुख लागे, रहे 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 धानवाद, थैंक्यू वेरे मच.